आईक्यू नियो एट प्रो बेसिकली चाइना के साथ अधर कंट्रीज में बहुत ही जल्दी लॉंच होनी की उमीद है क्योंकि इस वाले पॉन्स के कुछ लीक्स निकल के सामने एक मॉडल नंबर है अन्तुतु बेंच मार्किंग साइट पर स्पॉर्ट किया गया जिसमें से आईक्यू नियो एट प्रो के कुछ स्पेस्फिकेसंस के बारे में पता चलता है अरा कि इस वाले पॉन्स के जो स्पेस्फिकेसंस निकल के सामने आ है वो काफी लाजवाब है इससे पहले बात आईक्यू नियो सेबन प्रो का एक सक्सेजर नहीं बोल सकते हैं मतलब क्या डिफ्रेंस इस होने वाले फोन के भारे में प्रकास डालेंगे अगर चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बिल नोटिफिकेशन जरू प्रस कर लें हाली में एक लीक्स निकल के सामने आई थी कि आईक्यू नियो एट प्रो बेसिकली मीडेक डायमंड सीटी चिपसेट द्वारा पावर्ड होगा इस वाले फोन में मतलब इस चिपसेट के साथ एक 16GB की और 512GB का इंटरने स्टोरेज भी जोड़ा जाएगा हाला कि इस वाले फोन के कुछ स्पेसिफिकेशन से चिया गया है और इस वाले फोन के स्कोर्स भी निकल के सामया है तो लिक्स लीक होए सुषकी के अधार पर इस वाले पोन के चिप कि और पिछले लीक्स के हिसाफ से अगर मैच कि आजाए तो दो नहीं चीफिकशन बीक को नहीं मिलता की लिस्टिंग के अनुसार आईक्यू नियो एट प्रो का मॉडल नंबर वी टू त्री एट टू ए जो इसमें स्कोर्स निकले वह लगबग अठ्था तेरा लाक अड़ सट अजार पांसो संतान भी लगबगे तगड़े हैं और दूसरे चीज़ यह भी बता जा रहा है कि वाला लांच होगा वैसे इधर इसके लिक्स निकलने सुर्ण हो जाएंगे यह बिया इस पर सटिवाइड जाएगा हाला कि एक चीज़ और आपको बता दू कंपनी ने यानि ब्रांड ने अभी तक वाले फोन के लॉंच डेट का अटांस नहीं किये लिक्स निकल के सामने आ रहे पर बहतर हो सकता है साथ के साथ यह भी बताई चाहरी इसमें 12GB की रहें और 512GB का इंटरलने स्टोरेज भी जोड़ा जाएगा साथ के साथ यह फोन अंड्रीट आउट आप दो बॉक्स आएगा और बाकी सम्तिंग कुछ इस सम्तिंग हो सकता है हाला कि लीक्स के अधार पर इस वाले फोन के स्पेसिफिकेशन के अगर बारें बात की जाया तो डिस्प्ले के अगर बारें ध्यान दिया जाते हैं इसमें 6.67 इंच की एक फोल एच्टी प्रस एमॉलेट 1.5 के एजूलेशन की डिस्प्ले देखने को मिलेगी साथ के साथ इसमें 120 घर्स भी सपोर्ट क मिल सकती है हाला कि यह भी बताई जा रही कि इसके कुछ अधर राम वेरियंट यह स्टोरेज वेरियंट भी देखने को मिलेगा माकि इस वाले फोन में यह भी बताई जा रहा कि 5000 इस बैटरी होगी 120 वर्ट की पास चार्जिंग का सपोर्ट करेगा रही बात अगर डिपार् है कि इस वाले फोन में 1.2 इंच का लाज देखने को मिलेगा अब लेकिन फिलाल यहां पर क्वेस्टन से क्या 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 हो गया पिर लाइक अगरे की ब्रांडिंग या पिर जो अधर चल रही सब वैसा हो सकता है लेकिन फिलाल अभी यहां पर कोई डिस्क्लोज नहीं सपोर्ट इस फोन में देखने को मिले हाला कि आपको पहले ही बता दो कि आईक्यू वाले जो बीसिकली गेमिंग को ज़्यादा टार्गेट करते हैं क्यामरा वार्मन के ज्यादा वैसे नहीं होते लेकिन अगर इनका जो पास्ट कर ट्रैक रिकॉर्स देको ना तो क्यामरा भी काफी इंप्रूब किया हुआ है तो बेसिकली एक खिलर हो सकते हैं बाकि स्मार्टपून प्रांड के लिए अगर बात की जाया तो यह बात की जाया तो यह बेसिकली महंगी होते है तो मैं अगर स्पेक्टेशन अपनी उठाओं तो 40-45 जार की प्राइस के साथ हमें देखने को मिलेंगे और एक सवाल भी होता है कि क्या 45-50 जार रुपे फोन पर चाइनीज ब्रांड के लिए सोचना थोड़ा आपकि आप लोग कि क्या भी चारिस वाले फोन के लेके नीच जल जयने